नमस्कार, मैं Kamal Sharma, आपका MATHS टीचर। सेवेंथ क्लास के इस ग्रुप में जो भी बच्चे सेवेंथ क्लास में पास होकर आए हैं उन सभी को बहुत बहुत बधाई और मेरी ओर से हार्दिक शुभकामनाएँ। मुझे उम्मीद है इस 2020 और 21 के सेशन में आप बहुत अच्छा कार्य करेंगे और जब तक घर पर पढ़ाया जा रहा है ONLINE तब तक आप घर पर ही बैठकर पढ़ेंगे, सेफ रहेंगे, सुरक्षित रहेंगे और हमारी दिए हुए इन लेसन्स को बड़े ध्यानपूर्वक समझेंगे, सुनेंगे और इनका अपने घर पर प्रैक्टिस करेंगे। अपने जो जो साधन आपके पास हैं उसी में आप ये सब करें, बाहर जाने की आवश्यकता नहीं है। तो हम पुरानी कक्षाओं में जो हम पढ़ चुके हैं पहले उन्हीं से शुरुआत करते हैं, रिवीजन भी हो जाएगा और फिर नई नए सब विषय पर जाएँगे, नई क्लास के नए चैप्टर पर। पहले हम जो हम कक्षा छठी में पढ़ा है, आइए उसके बारे में कुछ जानकारी कर लें। तो हमने पढ़ा था what is the natural number. सबसे पहले मैं आपको नेचुरल नंबर के बारे में बताना चाहता हूँ, याद दिलाना चाह रहा हूँ what is the natural number. तो नेचुरल नंबर को हिंदी में प्राकृतिक संख्याएँ भी कहते हैं। आपको याद होगा कि जब आप प्राइमरी में, नर्सरी में आए थे तो आपको सबसे पहले MATHS में क्या पढ़ना सीखा था आपने? I am sure कि आप कहेंगे कि sir one two three four five, बस यही नंबर हैं जिन्हें हम नेचुरल नंबर कहते हैं। नेचुरल नंबर से ही हम MATHS पढ़ना स्टार्ट करते हैं। हम सभी को किसी भी चीज़ों, ऑब्जेक्ट्स को काउंट करना होता है तो या गिनना होता है तो हम सबसे पहले काउंट करना स्टार्ट करते हैं one two three four five six, एक दो तीन चार पाँच छः, है ना? बस यही वो नंबर है, यही वो काउंटिंग है जिनको हम नेचुरल नंबर कहते हैं। तो आप समझ गए होंगे natural number one two three four five six. इसके बाद एक एक क्वेश्चन और आता है सभी के दिमाग में कि सर क्या जीरो जीरो भी नेचुरल नंबर है? तो आप लोग क्या कहेंगे, क्या जीरो नेचुरल नंबर है?
नहीं। यदि ज़ीरो नेचुरल नंबर होता तो हमारी काउंटिंग कहाँ से शुरू होती? फिर हम किसी भी संख्याओं को, किन्हीं भी चीज़ों को गिनते तो हम गिनते ज़ीरो, एक, दो, तीन, चार, zero, one, two, three, four, five, six. तो इसलिए हमारा स्टार्ट जो गिनती करने का स्टार्टिंग है वो one, two, three, four, five है, इसलिए हम one, two, three, four, five को ही नेचुरल नंबर कहते हैं। सेवेंथ क्लास में सबसे पहला चैप्टर जो है MATHS में वो है INTEGERS. INTEGERS को हम हिंदी में पूर्णांक भी कहते हैं। तो आपने पढ़ा होगा जब हम बोर्ड पे आपको पढ़ाते हैं कि नंबर लाइन होती है, नंबर लाइन में बाईं तरफ माइनस के नंबर होते हैं और दाईं साइड प्लस के नंबर होते हैं। बस इसी नंबर लाइन पे जो नेगेटिव और पॉजिटिव नंबर्स होते हैं उन सभी को मिलाकर जो भी नंबर्स होते हैं इन इन नंबरों के समागम को, सेट को, संगम को हम कहते हैं INTEGERS यानी पूर्णांक। एक बात सदैव याद रखें कि ज़ीरो ना तो नेगेटिव है और ना ही पॉजिटिव नंबर कहलाता है। तो आप लोग सभी समझ गए होंगे कि INTEGERS क्या होते हैं। तो INTEGERS जो होल नंबर्स का सेट है zero, one, two, three etcetera, और नेगेटिव नंबर का जो सेट है minus one, two, three, four, five के कंप्लीट सेट को हम कहते हैं INTEGERS.